तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए फिरामनल गुर जी को साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेश टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं जो मी है उसने अपना जो LED स्मार्ट टीवी है लांच कर दिया है तो यहाँ पर आपको दो वेरियंट देखने को मिल सकते हैं तो जो पहला वेरियंट है आपको 32 इंच का मिलने वाला है और जो दूसरा वेरियंट है वो आपको 55 इंच का मिलने वाला है तो यहाँ पर हम दोनो smart tv के जो है review कर लेते हैं इसमें हमें क्या-क्या feature देखने को मिलते हैं तो इस वीडियो में हम यहीं बताने वाले हैं तो वीडियो को last तक जरूर देखें तो यहाँ आप देख सकते हैं यह है M.I.LED Smart TV 4A 43 इंच का तो यहाँ पर आपको जो इसका price है 22,999 में आपको देखने को मिल जाता है और यह जो है full HD display आपको इसमें मिलता है तो यहाँ पर आपको 20W का stereo speaker भी मिलता है साथ में आपको यहाँ पर multiple port मिल जाते हैं तो आप यहाँ पर जो अपनी cable है connect कर सकते हैं और यहाँ पर आपको देखे जो leading performance भी मिल जाती है इसके बाद यहाँ पर आपको patch wall मिलता है और massive content library भी आपको मिलती है इसके बाद यहाँ पर आपको इसका जो display है देख लेते हैं तो HD का जो resolution है आपको यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिलता है और यह है full HD तो इसका जो resolution है कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है इसके बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं जो यहाँ पर जो brightness है काफी हद तक यहाँ पर enhanced की गई है यानि कि आप यहाँ पर brightness बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं और उसको feel कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ग्राफिक हैं उनको भी यहाँ पर अपडेट किया गया है तो यहाँ पर आप वो भी देख सकते हैं यहाँ पर sound की बात करें तो यहाँ पर आपको cinematic sound मिलने वाला है और यहाँ पर आपको stereo के जो speaker है आपको मिलेंगे leading performance की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 64 bit का quad core processor मिलने वाला है साथ में इसमें आपको 1 GB की RAM और साथ में आपको इसमें 8 GB का storage भी मिलने वाला है यहाँ पर आपको multiple ports मिलेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इतने ports आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं साथ में यहाँ पर आप जो internet है इसको भी access कर सकते हैं तो यहाँ पर उसका भी जो port दिया गया है साथ में यहाँ पर HDMI पोर्ट आपको दिये गए है, USB पोर्ट है, IDNA हैड़फोन के लिए दिया गया है, AV सपोर्ट यहाँ पर आपको मिलता है, यहाँ पर आपको कुछ 5 लाग घंडों का यहाँ पर आपको content मिलता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो आपको smart TV में यह कुछ app मिलने वाली है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपको hot star देखना है, Sony का जो app है, उसको भी यहाँ पर आप access कर सकते हैं, यहाँ पर आप हंगामा प्ले का यूज कर सकते हैं साथ में यहाँ पर आपको JTV की एप भी मिलने वाली है तो यहाँ पर आप बहुत सारी एप देख सकते हैं और यहाँ पर जो आप इसका इंटरफेस देख सकते हैं ऐसा interface आपको देखने को मिलेगा smartphone की जो screen है आप अपने जो smart TV है उसके साथ share कर सकते हैं तो ये भी option आपको देखने को मिलता है तो screen mirroring का option आपको इसमें मिल रहा है साथ में यहाँ पर आपको आप जो TV है उसको control कर सकते है अपने smartphone से तो ये भी feature आपको इसमें मिलने वाला है, कुछ इस तरीके से आप जो अपना TV है उसको fix कर सकते हैं, तो यहां पर कुछ images यहां पर दिखाई गई है, यहां पर इसके specs जो आपको यहां पर देखने को मिलेंगे, यहां पर जिसकी जो cell है, स्टार्ट होने वाली है 13 मार्स से, तो आप यहा यहां पर हम बात करेंगे 32 इंच की जो TV है, उसका भी हम यहां पर specs देख लेते हैं, यहां पर जो specs है, यहां पर आप देख लीजे, यहां भी आपको काफी feature देखने को मिलते हैं, तो यह है जो LED डिस्पले है, कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, यहां भी आप आपको brightness को option मिलता है, यही quality की जो video है, यह भी आप यहां पर देख सकते हैं, यहां भी आपको मिलता है stereo speaker sound, यहां भी आपको leading performance मिलती है, 64 bit quad quad processor के साथ, और 1 GB RAM, प्लस 8 GB storage और multiple ports यहां पर आपको मिलते हैं, इसके बाद यहां भी आपको बहुत सारे content देखने को मिलते हैं, इसके बाद यहां भी आपको जो app है वो भी देखने को मिलती है, और यहां भी जो आप अपने program हैं उसको customize कर सकते हैं, इसके लावा यहां भी आपको screen mirroring का option मिलता है, साथ में यहां भी आप smart phone से जो TV है उसको connect कर सकते हैं, इसकी जो price है 13,999 बताई जा रही है तो friends यह video आपके लिए काफी helpful रहेगा, वीडियो को like जरूर से कर दीजे friends और channel को subscribe कर लिजे क्योंकि हम ऐसे ही tech updates लेकर आते रहते हैं